हाय फ्रेंड्स, आज हम दिखाऊंगा कि एस फ़ाइल से Artcam सॉफ्टवेयर यूज करके कैसे हम रिलीफ फ़ाइल बनाते हैं। सबसे पहले Artcam सॉफ्टवेयर को ओपन करना पड़ेगा और पेज थोड़ा बड़ा लेना पड़ेगा। तो इधर मैं 36 इंच बाई 36 इंच का एक पेज ले रहा हूँ। फिर इसको मैं मिलीमीटर में कन्वर्ट कर रहा हूँ और रिजोल्यूशन पूरा रख के। ओके, इसके बाद हम क्या करेंगे, रिलीफ में जाके इंपोर्ट थ्री मॉडल, फिर कोई एक एस फ़ाइल को हम इंपोर्ट कर रहा हूँ। इंपोर्ट करने के टाइम पे आप ध्यान दीजिएगा कि फाइल थोड़ा बड़ा करके पेस्ट करें, क्योंकि रिजोल्यूशन थोड़ा ज़्यादा रखना पड़ेगा, तभी वो फाइल अच्छा दिखेगा। और रिलीफ में कन्वर्ट करने के बाद उसको आप अपना हिसाब से साइज़ छोटा बड़ा कर पाएँगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो इधर एस फ़ाइल लेने के बाद इसको हम क्या करेंगे, पेज के सेंटर पे लेके जाएँगे। पेज के सेंटर में लेके गया, फिर इसको हम थोड़ा बड़ा करेंगे। कैसे, ये जगह पे साइज़ को मैं 30 लिख दे रहा हूँ, अप्लाई। फिर दोबारा इसको सेंटर में सेट करना पड़ेगा, फिर इसको आप पेस्ट कर दीजिएगा। ठीक है, अभी ये पेस्ट हो गया। अभी क्या करना है, इसी फाइल को लेके इसको क्लोज करके आप इसको रिलीफ में सेव कर लीजिए। तो रिलीफ ऑप्शन में जाएंगे, सेव कंपोजिट, इधर जाके Artcam nine relief select करना पड़ेगा। फिर थ्री नाम से मैं इसको सेव कर दे रहा हूँ। देखिए सेव हो गया। अभी ये वाला लेयर को बंद कर दिया, नया लेयर लिया, विंडो में जाके टाइल वर्टिकली किया। अभी एक बात देख लीजिए, जो रिलीफ मैं सेव करके रखा हूँ उसको इधर इंपोर्ट करूँगा थ्री इसको इंपोर्ट करने के बाद अपना हिसाब से साइज छोटा बड़ा मैं कर लूँगा। इसमें क्या है, रिजोल्यूशन घटेगा नहीं, पर फाइल सही रह जाएगा। अभी साइज में जाएंगे, जाके इसको छोटा करना है तो सबसे पहले स्केल में जाएंगे, जितना हमें छोटा करना है छोटा कर लिया। ठीक है, उस हिसाब से इधर डेप्थ भी ऐसे सेट हो जाएगा। सपोज मुझे 15 एम एम चाहिए तो 15 एम एम लिख के अप्लाई, फिर पेस्ट। तो देखिए इधर वो डिजाइन पेस्ट हो जाएगा। तो इस तरह से कोई भी एस फ़ाइल को हम रिलीफ में कन्वर्ट कर सकते हैं और रिलीफ को आप अपना हिसाब से साइज सेट करके उसको यूज भी कर सकते हैं। Thank you friends, best of luck.